हम हैं मलाड में ये नजारा रसावर्स यानी सुभष शाम का है ये जगए जितनी एतिहासिक, खुबसूरत और विजिलेंट है उतनी ही ट्राफिक के मामले में फिसड़ी पूरा मुंबई एक तरफ और मलाड की ट्राफिक एक तरफ इस जगए ने जितनी तेजी से विकास देखा उतनी ही तेजी से यहां का ट्राफिक बढ़ा खास कर साल 2022 के बाद मलाड का काया कल्प हुआ मलाड एलाके में 11 लाग लोग रहते हैं हजारो गाडिया है रोड नेटवर्क 140 किलोमीटर का है रोज सुबह और शाम के समय मलाड में 3-5 लाग गाडियां बसेस और दूसरे वाहन सडको पर होते हैं साथ ही कांदी वली और बोरी वली इलाके में जाने के लिए यहां से गुजरना जरूरी है नतीजा आपके सामने लिंक रोड, वेस्टन एक्स्प्रेस हाईवे, मारवे जंक्शन दरसल मलाड में 1-2 नहीं बलकि 18 ऐसी सडके हैं जो की हाई फ्रिक्वेंसी ट्राफिक जोन में हैं एस्वी रोड, हाईवे, एके वैद्धिमार्क, दफ्तरी रोड, दत्त मंदिर रोड, हाजी बापू रोड, जैन मंदिर रोड, खोद कुआ रोड, कुरार विलेज रोड, मारवे रोड, नाहर नगर रोड, राम चंदर लेन, रानी सती मार्क, सर्विस रोड, लिंक रोड, ये समस्या समय के साथ पनपी है एक समय में जो इमारते आइकॉनिक थी जो घर और दुकाने सड़क के किनारे पर थे वो ट्राफिक बढ़ने के बाद अडचन बन गए साथ ही घरकानूनी कंस्ट्रक्शन लगातार पनप रहे थे वहीं आबादी और गाड़ी ये भी बढ़ रहे थे नतीजा आपके सामने है जैसर से आने में मुझे आदा गंटे लगते हैं और मलाड इस्टेशन से मालोनी आने को पौना गंटा एक गंटा लग जाता है इतनी ट्राफिक होती है कि बहुत परेशान होना पड़ता है लेकिन जब समस्या होती है तो उसका हल भी होता ही है अब की बार लोगों की मदद के लिए सामने आई मुंबई महानगर पालिका दरसल मामला सिर्फ ट्राफिक का नहीं रहा बलकि परियावरण, लोगों के स्वास्त और लोगों की कारिक्षमता का भी है ये सारे विभाग मुंबई महानगर पालिका के हैं इसलिए जो पूरे मुंबई में नहीं हुआ वो मलाड में हुआ मुंबई महानगर पालिका के P.Narth Ward ने एकशन प्लान बनाया ये प्लान भी ऐसा जिसमें सिर्फ चुनौतिया मुंबई महानगर पालिका के P.Narth Ward ने सबसे पहले Bombay IIT के पास से ट्राफिक समस्या और उससे हो रहे नुकसान और साथ ही एक्शन प्लान पर रिपोर्ट बनवाई। रिपोर्ट के अनुसार मलाड की कई सडकों पर बोटल नैक बन चुके हैं। गयर कानूनी कांस्ट्रक्शन ने मलाड के जंक्शन को जाम कर रखा था। मुंबई महानगर पालिका ने एक बड़ी लंबी और जटिल कानूनी प्रक्रिया शुरू कर दी। पालिका के पी नार्थ वॉर्ड ने ट्राफिक में अडचन बनने वाले 730 स्ट्रक्शर को नोटिस जारी किया। कुल 730 स्ट्रक्शर तोड़े गए जिसमें 594 कमर्शिल और 136 रेसिडेंट हैं। ये कारेवाही से 3 किलोमीटर की सड़क खाली हुई। सर्वे के माध्यम से गयर कानूनी स्ट्रक्शर को आइडेंटिफाई किया गया। जिसका आकड़ा 970 जितना बड़ा था। इस सूची में मलाड स्टेशन के सामने मौजूद MM मिठाई वाला जैसी कही दुकाने शामिल हैं। सालों तक कागजी कारेवाही करने के बाद 3088 जितने लोगों को प्रोजेक्ट अफेक्टेट पीपल की सूची में शामिल कर उन्हें नया घर दिया गया। वही कुल 12 करोन रुपए का मुआवजा और प्रापर्टियां दी गई। सबसे ज़्यादा कड़ी कारेवाही ये थी कि ट्राफिक में अडचन रूप ऐसे मेकसंस और शांती विला बिल्डिंग्स को आधा काटा गया। जुगल की शोर बिल्डिंग, पुलिस कौर्टर्स, दरगाह रोट की दुकाने, दारुवाला कमपाउन जो की 100 साल से अधिक पुराने थे उन्हें पूरी तरह से डेमॉलिस्ट किया गया। 12 बोटलने एक जगहों का नया लैंडसकेपिंग हुआ, जिससे ट्राफिक आसानी से गुजर पाए। मुंबई में कई जगहों पर जन सुविधा के लिए कारेवाही होती रही, लेकिन पी नार्थ वार्ड की कारेवाही बेमिसाल है। ये कारेवाही इस बात की गवाह है कि लोगों की सुविधा के लिए पालिका करता विबध, कृत निश्याई और जागुरुख है। पालिका की कारेवाही की वजह से अब मलाड में ट्रवल टाइम 25 फीजदी कम हुआ। हर वाहन की 5 मिनट ट्राइवलिंग टाइम कम हुई, यानि 5 लाख वाहनों का रोजाना 25 लाख मिनट ट्रावल टाइम कम हुआ। देश का इंधन बचा और परियावरण का लाब भी हुआ। और नतीजा आपके सामने हैं। खुद देख लीजी। सौलियत का काम हो गया जो हमारा जो मालविरोड था, जो मालवनी चर्च का एक इलाखा तो बहुत जादा कंजेशन और ट्राफिक होता था। और जिसके वज़े से हमको घंटों घंटों का जो सफर्यों और कई जादा घंटे लगने लगते थे। बंट जाने के लिए कभी कभी दो-दो घंटा लग जाता था लेकिन वह जब से वहां पर जो एंक्रोच्मेंट सटाए गये जो दिवालों को साइड में किया गया उसके उज़े ट्राफिक है स्मूथ काफी हो गया हमारा लगबग लगब आदे से पहुने गंटे की बच्च अब मुंबई वासियों को एंक्रोच्मेंट फ्री साथ एकड़ का वैदिक पार्क मिलने जा रहा है जहां गयर कानूनी व्यापार का अड़ा बन चुका था ये मैदान मालवली कब्रस्तान के सामने है वहीं मुत्तुमारी नगर इलाके में 6000 स्कुयर मीटर जमीन को कबजे से मुक्त भी कराया गया है बार डोंगरी रोड पर करीब 27 कमर्शिल और निवासियों को खाली कराया गया जिससे लोगों की सुविधा बढ़े